नमस्कार आप देख रहें इंडिया वोईस और मैं हूँ आपकी साथ पर गया मिश्णा बुलेटिन की शुरुआत करेंगे लिकिन सबसे पहले बात करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर की जो सीधे दिल्ली से आ रही है आपको बतादे कि शराब नीती घोटाले मामले में अर्बिंद केजिवाल की आज पेशी होने वाली है जिसको लेकर आज राओ जववेन्यू कोट में केजिवाल पेश होने वाले है शरावनीती केस में आज केजिवाल की पेशी होने वाली है आपको बता दे के कविता और मनी शिसोधिया की भी पेशी हो सकती है तो इराउज अवेन्यू पोर्ट में CBI भी अब पहुत सकती है राउज अवेन्यू पोर्ट में अर्विंद केजिवाल के आज पेशी होने वाली है 21 मार्च को अर्विंद केजिवाल को हिरासत में लिया गया था तो ये इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको हम दिलनी से बता रहे कि केजिवाल की आज न्याइक हिरासत खत्म हो रही है जिसको लेकर आज राउज अवेन्यू कोट में पेशी होने वाली है शराप बीती केस्ट में केजिवाल की हिरासत को चुनौती दिया गया था जिसकों लेकर आज राउज अवेन्यू कोर्ट में पेशी हो सकती है केजिवाल की राउज अवेन्यू कोर्ट में पेश कर सकती है CBI तो ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको डिल्ली से बता दे कि अरबिंद केजिवाल की आज पेशी होने वाली है उनकी नियाईक हिरासत जो है वो आज खत्म हो गई है जिसके बाद से आज उन्हें राउ दविन्यू कोर्ट में पेश होना है आपको बता दे कि एक किस मार्च को अरबिंद के जवाल को गिरफ्तार किया गया था बात करते हैं अगली कबर के ओर जो लखनों से आ रही है आपको बता दे कि फरजी जन प्रमार पत्र के मामले में एक नया मोड आया है आपको बता दे फरजी जन प्रमार पत्र मामले में जाज के गेरे में पी एफाई आई हुई है तो आपको बता दें कि राइबरेली में प्रमार पत्र में यूपी एटियस ने जाच अपनी टेज कर दी है पीद लखनों से इस वक्त की बड़ी खबर जिसमें जाच के दाइरे में पीएफाई आई है राइबरेली में प्रमार पत्र में यूपी एटियस ने जाच अपनी तेज कर दिये वहीं दूसरे जिलों में भी ऐसे मामलों का पता लगाया जा रहा है राइबरेली के सालोन और सतो ब्लोकें में हुआ था फर्जी वारा इसके बाद से पीएफाई के नाम भी सामने आ रहे हैं पर्जी प्रमार पत्र मिलने की बाद एजेंसिया अपनी जाच शुरू कर दी है इसको लेकर एजेंसिया सतर्क भी नज़र आ रही है तो लगनों से इस वक्त की बड़ी ख़वर आपको बता दे ही पर्जी जन प्रमार पत्र के मामले में एक नया मोड आया है पर्जी जन प्रमार पत्र मामले में जाच के घेरे में आई है पीएफाई राइबरेली में प्रमार पत्र में यूपी एपियस में अपनी जाच सेज कर दी है पताया च्वारा है कि परजी प्रमानपत्र मिलने के बाद एजन्सिया भी सतर्ख हो गई है वह दूसरे जिनों में भी ऐसे मामलों का पता लगाया च्वारा है परजी प्रमानपत्र मामले के बाद से एजन्सिया भी काफी सतर्ख हो गई है वो नगतार जांस शुरू कर रही है नया मोड आ गया है कि इसे पीएपाई का नाम भी सामने आ रहा है फर्जी प्रमार पत्र को लेकर बड़ी बड़ी सुनवाई राज होने वाली है कि एक नया मोड आ गया है इस कबर पे जादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ राजू तिवारी राई बरेली से जुर गए है राजू क्या कुछ जानकारी है फर्जी प्रमार पत्र मामले में एक नया मोड आया इसको लेकर किस तरह से एजंसिया काम कर रही है इस देखे में आपको बता दो कि यह थर्जी जनुक्मार सब बनाने का मामला लगत दो वर्टों से राजरेली बिले में चला है बताया जा रहा है उती जो आरोटी इसके मामले में एक जाम की सकी है वो बिजय यादो है और दुजय यादो दो साल से कलोन विकास संग में पैनाज किया गया था और उसी जे दवरान के उसका जो कनेक्शन था वो जीसान नाम के जो चंटेवा केंश चंचाला के उसके हो गया तो जीसान के द्वारा ये जन्यक्तमाल प्रद बनाने का सिल्पिनर दो वर्तों से चल लाए था अलाकि इस मामले के पेशिक तब होई जब करनाटक से एक प्यासाई सदस जो गोल बेबन था उसका बेरी सिकेशन होने के लिए सलोन के एक डाव पालिपूर आया बता दें कि पालिपूंग्राम प्रदान के द्वारा सूरे मामले को लेकर आख्तानी बिभायद बास्ता के जो असोफ पूरी है उन्से बताई गई जब आस्थानी पुलिस को एक तैरीर दी गई है जिसमें ग्राम सतीर के द्वारा आरोप लगाए गया है कि मेरी आईडी से लगत 30,000 जन्माल सत्व बनाए गए है पर भी गएर प्रांट के है तो इसकर आस्थानी पुलिस के द्वारा यानि कहा जाए कि सलोन कोटवाल के द्वारा इस पूरे मामले को गंधूरता से न लेते हीरे आरोपी भी जिसान को मात्रेय पेस चाहर् Still में को छोर डिया गया तो उसी का पहिनाम आज हुआ कि यो कनेक्शन है वो फिलकाई को है हलागी पूरे मामले में अगर बात की जाए आरोपी जीचान की तो जीचान इसके पहले अगर जाओ जीजों पर जाकर जब इंडियावाइस की तीम में पूरे मामले को ख़ाला तो आरोपी जीचान इसके पहले माले जाओ में रहता था अना कि आपको बता दे कि आज वो आर्वो रूपय की शंपत्ति बना रख रहा है ऐसा अख्थानी लोगों का दावा है लेकिन पूरे मामले की भी संपत्ति की भी जाँ अगर बात की जाए तो असानी विजायत के द्वारा मुद्दा उपाया जाए कि इसके समझ संपत्तियों की जाच की जाए लेकिन बही बात यहीं कि सलोर में जिस्कता से 30,000 जन्माल पत्र बनाए जाए है पूरी तरह से अस्पानी लोगों के द्वारा है वह अला गलग संपत्तियों के आए हिंदी संपत्ता नहीं हो इनके द्वारा आगर बात को आंजाम दे चुका होगा लेकिन आज इससे इतना एक्षन क्यों लिए गया कि ये मामला जो है पिछले दो सालों से चल रहा है लेकिन आज इसमे इतना एक्शन क्यों लिया गया है क्योंकि ये मामला कोई नॉमल मामला तो नहीं क्योंकि फजी प्रमार पत्र पिछले दो साल से चल रहे थे आखिर इस मामले में इतना देर क्यों प्रशासन की तरफ से पूरे मामने को अंजाम दे रहे ते और आखानी प्रसाशन को कानो कान खबर नहीं लगी लेकिन आपको वताजे कि पूरे मामने से परदा तब उठता है जब एरल के एच पीया काई सदस का जेल में बंद होना पूरे मामने पर अगर देखा जाए तो आखानी प्रसाशन में बंद होना देखा जाए तो आखानी प्रसाशन में जिल्कुल भोर लापरवाई बरती है और वहीं अगर फुलिक प्रसाशन की बात की जाए यानि सलोर सानेदार थी तो सलोर सानेदार का भी कहीं बिल्गोल रवया है तो कहीं न कहीं पूरे मामने को लेकर आखानी संगतन में और आखानी लोगों में भी व्यश्यों में इसमें प्रशाशन की लापरवाई बिल्कुल साफ दिख रहे है फिलाल इस खबर पे जादर जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद राजुर। सपा किसी भी समय नेता प्रतिपक्ष के नाम का ऐलान कर सकती है आपको बता दे कि सीनियर विधायक राम अचल राजपर या फिर इंद्रजीत सरोज के नाम का भी ऐलान हो सकता है कमाल अक्तर के नाम की भी चर्चा लगतार जारी है फिलाल राम अचल राजपर की दावेदा तो वहीं समाजवादी पार्टी में अखिलेश के दिल्ली पहुचने के बाद नेता प्रतिपक्ष को लेकर चहल कदमी तेज हैं। को अखिलेश के फैसले का शिदत से इंतिजार है। को उखार पेखने का काम करेगी। और जो की हमारा नेता आएगा मजबूती से विनाजवादी पार्टी में अपनी बात को रखेगा। अपनी मुद्दों को उठाएगा। और परदेश की उन्नती और तरक्षी के लिए जो भी संवलोग परियास की होई है। ऐसे में अब विदान समा में निता प्रतित्पक्ष को लेकर समाजवादी पार्टी का पेज़ फसा दिखाई दे रहा है। हलाकि नामों को लेकर इस रेस में विदायक इंदरजीस सरोज के साथ राम अचल राजबर और शियुपाल यादव का नाम चल रहा है। जिसके बाद खबरों की माने तो इंदरजीस सरोज ने खराब सेहत का हवाला दे कर खुद को इस रेस से पहले ही पाहर कर लिया है। मगर अचल राजबर और शियुपाल यादव के नाम में अगर शियुपाल के नाम पर अखलेस मुहर लगाते हैं तो पीडियों को धता बता एक बार फिर अखलेस पर यादव परस्ती का ठपा लग सकता है। ऐसे में सपा सुप्रीमो अगर पीडियों का जंडा बुलंद रखना चाहते हैं तो हरे कदम फोग फोग कर रखना होगा। मोधी सरकार के 3.0 के पहले बजट के सामने आने के बाद से बिपस्त सरकार पर हमलावर नजर आ रही है। खास तोर पर सपा सुप्रीमो अखलेश यादो सीधे तोर पर केंद सरकार और यूपी की अंदेखा और भेदभाव का आरोप लगा रहे हैं। अखलेश का कहना है कि बिहार की बाड का तो सरकार को खयाल है पर यूपी की बजट में नाम तक नहीं तै किया गया है। जिसके बाद से लखनों से दिल्ली तक नराजगी और डबल इंजन के आपस में टकराने की बात कही गई है। आपको सुनवाते हैं सियासी बयान। जो आप सारे योजना हैं जो इन्होंने घोशचना की है इसमें अभी पिछली भी चल रही है उसमें बस उसको री पैकेजिंग करके उनको प्रस्तुत कियाए। बज़ेट से कुछ भी नहीं मिला और तो और दो गंटे के बाचल में राजस्तान का नाम भी नहीं लिया और इस बज़ेट से जो उमीद थी ते इसके नोजवानों को किसानों को वह अतासे लगी बढ़ती मेंगाई पेट्रोल डीजल की बढ़ती दरें और OPS जो ओल्ड पें पंजाब और उत्तर प्रदेश इनके साथ सोतला विवार किया जिनको विशेज पेकेज दिया हम उनका विरोध नहीं करें लेकिन हमें भी विशेज पेकेज इनको देढ़ना दिये था अब आपने बार के लिए देखा कि दूसरे राजियों को दिया गया जहां पंजाब में एक साल में दो दो बार आएं तो उनके बारे कुछ नहीं किसानी अंदोलन इतना बड़ा चल रहा है उनको उठाया गया वादे किये गए आज किसान इतने तकलीफ में है तब भी उनके बारे में भी कुछ भी नहीं ना युवा के बारे में ना मजदूर के बारे में और पंजाब के तो पिछले छे बजट से पंजाब का नाम तक नहीं लिया गया है जो लोग पंजाब के दूसरी पार्टी छोड़ के भाजपा में शामिल होए हैं कि पंजाब के मसले हल करेंगे अब उनको जवाब देना चाहिए कि कौन सा मसला हल हो रहा है साथ बजट छे बजट से पंजाब का नाम तक नहीं लिया गया क्या पंजाब के पैसे सेंट्रल पूल में नहीं जाती है तो ये बिल्कुल भेदभाव है और ये सरकार बज़ाओ बजट सा बजट में तो भेदभाव नहीं हुआ है मैं उसके वारे आपके साथ कुछ आपके सामने रखना चाहूंगा और यह इन्होंने पहले भी किया है मुझे याद है कि पिछले साल माई 27 को 27 माई 2023 को आठ उपोजिशन के चीफ मिनिस्टर्स केजरिवाल जी, ममता बैनर जी MKS टैलन जी इन्होंने नीती आयो की जो मीटिंग हो रही थी विक्सित भारत at 2047 उसको बाइकॉट किया था और 2022 में त्रिनमूल कॉंग्रेस TRS शिफसेना, NCP BSP, समाजबादी पार्टी तेलगू देसम, शिफवनी अकालिदाल और लेफ्ट पार्टीज ने एक स्पीकर साब ने मीटिंग बलाई थी उसको उन्होंने बाइकॉट किया बात करते हैं अगली खबर की नीट यूजी 2024 परिक्षा को लेकर सुप्रीम कोट के फैसले पर बीजेपी सांसवर्द रविश शंकर प्रसाद का बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोट ने अब दोबारा परिक्षा कराने की कोई आवसकता नहीं है इस बात पे अपना फैसला सुनाया है क्योंकि इसके कारण बहुत समस्या उत्पन होगी बच्चों का सेशन गरबर होगा जिन्होंने इमंदारी से परिक्षा दिये उनका भविश भी अंधकार में जाएगा जो SC, ST और OBC रिजर्वेशन की बच्चे हैं उन्हें परिशानी होगी इसलिए कोर्ट ने कहा है कि हम परिक्षा कैंसिल नहीं करेंगे सुने और क्या कुछ कहा जेश के सामने कुछ तक्थियों को रखना जरूरी है लगभग सारे 23 लाख बच्चों ने नीट की परिक्षा में आवेदन दिया था और बैठे थे 23.5 lakh students took part in the NEET examination of 2024 ये examination पांसो एक्षाटर सिटीज में चार हजार साथ सो पचास सेंटर पे हुआ था this examination was conducted in about 571 cities at 4750 centers खुद सरकार की ओर से CBI inquiry दे दी गई थी CBI को ओर से आरंभिक अपने investigation में बताया गया कि हजारी बाग और पठना और एकाथ जगह और मिलाकर करके 155 candidate के बारे में शिकायत आई है और 155 उमिद्वारों का candidate कैंसल कर दिया गया है और जो इन सभी 155 candidates के marks की तुलना की गई तो सिर्फ एक को 570 marks आया था जो respectable mark है सुप्रिम कोट ने 22 23 और 24 के examination के सारे results को examine भी किया और ये पाया कि कोई इसमें anomaly extraordinary नहीं पाई गई गई जो पहले के results होते थे उसी के अनुसर ये बी result तो सुप्रिम कोट ने कहा कि अब कोई आवशक्ता नहीं है दुबारा परिक्षा कराने की तो कि इसके कारण बहुत chaos होगा बच्चों का session गरबर होगा जिनोंने इमानदारी से परिक्षा दी है उनका भविश अन्दकार में जाएगा जो S.C.S.T.O.B.C. के reservation के बच्चे हैं उनको परिशानी होगी इसके कोट ने कहा कि हम इस पूरे परिक्षा को cancel नहीं करेंगे और उन्होंने सरकार की बात को मान लिया और कहा कि आप counseling करिये I repeat the Supreme Court found no material irregularity to order the cancellation of the entire examination 23.5 lakh students were there nearly 571 cities and 4750 centers तो ये तो बहुत बड़ी बात होई है ना अब हम कुछ बड़ा solve हना चाहते हैं इस पूरे मामले में CBI inquiry किसने order की भारत सरकार ने की इमान्दारी से जाच हो रही है किसके प्रयास से हो रही है भारत सरकार के प्रयास से हो रही है और सीविया इमांदारी से जाच कर रही है लोग पकड़े जा रहे हैं एक सो पस्पन उमिद्वार जिनके बारे में शिकायत आई उनकी उमिद्वारी कैंसिल कर दी गई है और उनको दुबारा परिक्षा में नहीं बैटने दिया जाएगा इसकी भी त्यारी चल रही है तो इतनी इमांदारी से जब काम हुआ है तो राहु डांदी ये क्या चिला रहे थे जो बार बार फ्रॉड और क्या-क्या शब्दों का प्रयोग कर रहे थे तो क्या भारत के परिक्षा की सैंटिटी को आप भारत नहीं दुनिया में बद्लाम करना चाहते है क्योंकि भारत की एक्जानेशन सिस्टम अपने बच्चों के लिए ठीक से परिक्षा नहीं करा सकती है कॉंग्रेस के रीजिम में कितनी बार पेपर लीक हुआ कभी इस तरह की करवाई हुई थी क्या अखिली शयदों के समय में कितनी बड़ी संख्या में पेपर लीक यूपी में हुआ था अब तो यूपी में गैंगिस्टर एक भी लगाने की बात हो रही है और यह जानना बहुत जरूरी है कि भारत सरकार के ही प्रयाश से पेपर लीक के खिलाफ एक बड़ा कानून बना या नहीं बना है जिसके अंतरत करवाई हो रही है और आगे भी करवाई होगी तो कि राहूल गांदी माफी मांगेंगे इन दे वेक अफ दे कंट्लूसिफ फाइंडिंग अफ दे सुप्रीम कॉट देश के सामने कुछ तक फिलहाल इस मुलिटन में इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी ख़बरों के लिए देखते रही इंडिया वो इस तब तक के लिए नमस्कार